नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल sirf IAS में। और एक बहुत इंटरेस्टिंग सी न्यूज़ आपको बताना चाहते हूँ। भैया, sun power tilak for Ram Lalla idol in Ayodhya. सबसे पहले तो आप ये देखिए कि कौन सी आइडल को यहाँ पे सेलेक्ट करा गया है। ये इनके द्वारा बनाई गई मूर्तियाँ हैं जिन्हें, अ, यहाँ पे रखा जाएगा अयोध्या के राम मंदिर के अंदर। तो ये जो मैं टॉपिक यहाँ डिस्कस करने जा रही हूँ कि sun powered tilak for Ram Lalla idol in Ayodhya, तो ये ना, अ, बहुत करीब दो साल पहले भी ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, पर जैसे जैसे यहाँ पे जो है, अ, ये बाईस जनवरी की डेट करीब आ रही है, वैसे वैसे बहुत सारी चीज़ें फिर से जो है लोगों के बीच में चर्चा का विषय है, जिनमें से एक ये बहुत अच्छा विषय मैंने सोचा आपके साथ भी डिस्कस करूं। देखिए, टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है अभी का कि sun powered tilak for Ram Lalla idol in Ayodhya. क्या है ये सन पावर्ड tilak, थोड़ा सा गौर समझिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और देखेंगे इसको कि किस तरीके से ये आइडल पे tilak लगाएगा। देखिए, साइंटिस्ट जो कि रुड़की के सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट के हैं, that is C B R I के हैं, इन्होंने एक यूनिक सिस्टम बनाया। ये जो हमारा नवनिर्मित राम मंदिर बना है अयोध्या के अंदर, इसके लिए सिस्टम इस बात को इंश्योर कराता है कि जो tilak जैसा, tilak लगाते हैं ना हम लोग माथे पे, तो tilak जैसा भगवान श्री राम के माथे पे, उनके मूर्ति पे जो है वो देखने को मिलेगा सैंक्टम सेंटोरम, जहाँ पे मूर्ति रखी जाएंगी ये। और इसमें उपयोग किसका होगा? उपयोग होगा सनलाइट का, मिरर्स का और लेंसेज का, है ना। तो मोदी जी ने कहा था भैया मुझको कैसे भी करके सूर्य का tilak लगाना है, और इसी में सब लोग लग गए। ठीक है, इस सी बी आर आई की टीम के अंदर R S Bisht, Devdutt Ghosh, V Chandradhar, Kantilal Solanki scientist हैं ये, Sameer and Dinesh technical staff, सबका नाम यहाँ पे दिया हुआ है क्योंकि सबका ही है ना। इन्होंने कि ऐसा मैकेनिज्म बढ़िया सा बनाया है और कि सन की पोजीशन रामनवमी को किस तरह की होगी। इन्होंने ये भी बताया कि डिटेल कैलकुलेशन से हमें इंग्लिश कैलेंडर डेट जो रामनवमी की है वो हर एक उन्नीस साल में एक बार रिपीट करती है। इसके साथ हमें एक ऐसा मैकेनिज्म जो है डेवलप करा है जो कि हर एक के द्वारा ऑपरेबल है। तो यहाँ समझिए हुए क्या, अब जो डिस्प्ले है ये शेड्यूल करा गया है रामनवमी उनतीस मार्च को जो पड़ेगी उस पर। और रामनवमी क्या होती है, रामनवमी समझिए इसमें भगवान श्री राम का जो है वो जन्मदिन होता है, इसे बर्थ एनिवर्सरी भी कहते हैं श्री राम जी की, आ, क्या कहते हैं हिंदू कैलेंडर, लूनर कैलेंडर के हिसाब से। तो अब यहाँ पे समझिएगा कि जो प्रोजेक्ट सूर्य रश्मियों का tilak है, क्या है प्रोजेक्ट सूर्य रश्मियों का tilak, मतलब अनॉइंटमेंट बाय सनरेज। ये एक मैकेनिकल सिस्टम है जिसमें किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई बैटरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सिर्फ एक्सक्लूसिवली यहाँ पे ब्रास का यूज़ करा जाएगा, ना कि कोई आयरन का, ना कि कोई स्टील का, सिर्फ ब्रास का यूज़ करके यहाँ पूरा सिस्टम बनाया जा रहा है।
इसमें एस के पनिग्राही जो कि चीफ साइंटिस्ट प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर हैं इस प्रोजेक्ट के, इन्होंने कहा कि हमने सिर्फ ब्रास का यूज़ करा है मैनुअली ऑपरेटेड सिस्टम को बनाने में। अब आइए थोड़ा सा tilak के बारे में जानते हैं किस तरह का होगा। देखिए सर्कुलर tilak होगा, अगर देखें तो ये 75 एम एम का होगा और ये खूबसूरती से भगवान श्री राम के जो है माथे पे दोपहर के तीन से चार, मतलब दोपहर में तीन से चार मिनट के लिए आएगा रामनवमी वाले दिन इन द चैत्र के महीने में। सनलाइट का यूज़ करा जाएगा और ये सनलाइट को इस तरीके से लेंसेज मिरर्स के माध्यम से रीडायरेक्ट करा जाएगा कि ये tilak के जैसा जो है प्रतीत होगा। हम्म? ये अरेंजमेंट सिर्फ प्लान करा गया है रामनवमी के ही ओकेशन पे आएगा, याद रखिएगा हर साल, रोज़ का नहीं है, रामनवमी के जो है वो ओकेशन पे ही आएगा। और ऑप्टो मैकेनिकल सिस्टम इंस्टॉल करा गया है मंदिर के तीसरे फ्लोर पे। कहाँ पे? अभी मैं ये वाला जो आएगा मैं आपको दिखाती हूँ, तीसरे फ्लोर पे करा गया है, जिसमें हाई क्वालिटी के मिरर्स M one M two हैं, एक लेंस है एल वन और वर्टिकल पाइपिंग है लेंसेज की, that is L two and L three की, जो कि अलग-अलग अपने एंगल पे जो है वो लगाए गए हैं। ठीक है, इसके साथ ग्राउंड फ्लोर के कंपोनेंट्स के अंदर कुछ मिरर्स आते हैं, जैसे कि एम थ्री, एम फोर, एक लेंस लगाया है एल फोर, तो ये सारा कुछ बताया है। तो पनिग्री ने ये भी एक्सप्लेन कराया पूरा कैसे प्रोसेस होगा कि सनलाइट पहले गिरेगी एम वन पे, फिर वो ट्रैवल करती चलेगी एल वन तक जाएगी, एम टू तक आएगी एल वन, फिर एल टू, फिर एम थ्री। ठीक है, ये गर्भगृह जो होता है उसके बाहर ही इंस्टॉल सब करे गए हैं। एंड फाइनली ये गिरेगी जब एम फोर पे, तो tilak जैसी गिरेगी फोरहेड पे भगवान श्री राम की मूर्ति के। ठीक है, तो Bengaluru based optics and allied engineering private limited ने हैंडल करा है कैसे मिरर्स को फैब्रिकेट करना है, लेंसेज को करना है, टिल्ट मैकेनिज्म क्या होगा फॉर द टेंपल के लिए, और कोई पैसा वैसा नहीं लिया है इसके लिए, है ना। <laughs> सी बी आर आई ने कंसल्टेंट दी है इस डिज़ाइन के लिए। आप इस तरीके से देख सकते हो ग्राउंड फ्लोर पे किस तरीके से यहाँ ये लेंस जो है सब इंस्टॉल हो रहे हैं। एल थ्री है, ये एल फोर है, है ना। मिरर एम फोर देखिए किस तरीके से यहाँ पे आ रहा है, किस तरीके से यहाँ पे प्रॉपर सब मैकेनिज्म इंस्टॉल है। ये थर्ड फ्लोर में एम टू टिल्ट मैकेनिज्म यहाँ लगेगा, एल वन यहाँ है, मिरर एम वन यहाँ है। सेकेंड फ्लोर पे देख लीजिए इस तरीके से एल टू लगा है, ठीक है। फर्स्ट फ्लोर पे इस तरह से लगा है। तो ऐसे करते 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 बहुत ही खूबसूरती से इसको जो है वो इंस्टॉल करके भगवान श्री राम के माथे को जो है tilak लगाया जाएगा। कैसी लगी इन्फॉर्मेशन आपको मुझे <laughs> कमेंट बॉक्स में बताइएगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी तो मैंने आपके साथ साझा करना अच्छा लगा। और ज्वाइन बटन को प्रेस करके आप मेरी मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं। और मंडे से अपनी जो वर्चुअल लाइब्रेरी है वो भी स्टार्ट हो रही है, तो इनरोल करा सकते हैं। आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं उसके रिगार्डिंग। और व्हाट्सएप से लेके हर तरह के चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Please follow me everywhere. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।